Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज की इस पॉलिटी के current affairs के सेशन में हम पिछले पंद्रह दिन यानी नौ से इक्कीस सितंबर तक के पॉलिटी के सेक्शन के जो करंट के न्यूज़ हैं उसको कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले आइए देखिए न्यूज़ फ्लैश कि क्या क्या इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई पॉलिटी के सेक्शन में पिछले पंद्रह दिनों में। तो सबसे पहले आप ये कुछ न्यूज़ सुन पढ़ ही रहे होंगे, उसके जो इंपॉर्टेंट पहलू आपके एग्जाम से रिलेटेड है उनको हम डील करने वाले हैं। तो पहली न्यूज़ है, इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की अट्ठाईस फीट ऊंची ग्रेनाइट प्रतिमा का अनावरण किया गया। किंग चार्ल्स तृतीय बने ब्रिटेन के नए सम्राट। क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड की मृत्यु के बाद उनके जो बेटे हैं वो ब्रिटेन के नए हेड ऑफ the state बनाए गए। गुलाम अली जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए नॉमिनेट हुए। अस्ताना कजाकिस्तान की नई राजधानी बनी। समरकंद में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बाईसवीं बैठक आयोजित की गई। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस पंद्रह सितंबर को मनाया गया। तो these are the important news जो पॉलिटी के सेक्शन में आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले फर्स्ट न्यूज़। तो पहली न्यूज़ आप चर्चा में देख ही रहे होंगे, सुन ही रहे होंगे, कई बार आपने इसका जिक्र पढ़ा। ठीक, तेईस जनवरी जो कि सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन यानी कि जयंती होती है, उस दिन इंडिया गेट पर प्रधानमंत्री मोदी ने इनकी एक होलोग्राम प्रतिमा बनवाई थी और उसी दिन उन्होंने ये घोषणा की थी कि जल्द ही इस होलोग्राम प्रतिमा को एक वास्तविक प्रतिमा से रिप्लेस किया जाएगा और ऐसा ही हुआ। आठ सितंबर को आठ सितंबर दो हज़ार बाईस को इंडिया गेट पर सुभाष चंद्र बोस की उस होलोग्राम प्रतिमा को रिप्लेस करके एक ग्रेनाइट की प्रतिमा वहां पर स्थापित की गई और उसका अनावरण उसका अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने आठ सितंबर को किया। ठीक, तो पराक्रम दिवस के अवसर पर नेताजी की होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया गया था। अट्ठाईस फीट ऊंची नेताजी की प्रतिमा भारत के विशालतम सजीव अखंड पत्थर पर हाथों से निर्मित प्रतिमाओं में से एक है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये इसकी ऊंचाई है अट्ठाईस फीट। प्रधानमंत्री ने इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस को आश्वासन दिया था कि इंडिया गेट पर नेताजी की ग्रेनाइट से बनी एक भव्य प्रतिमा स्थापित की जाएगी और वादे के मुताबिक ये अनावरण किया गया। ध्यान रखने योग्य बात यह है, <clears throat> पहली बात तो पराक्रम दिवस इसमें फिर से हाईलाइट हो जाता है। तेईस जनवरी को नेताजी की जो भी भारत के फ्रीडम स्ट्रगल में कंट्रीब्यूशन था उसको याद करते हुए हमने पराक्रम दिवस मनाना शुरू किया। The indomitable spirit and selfless service which he showed and inspired many youth in India, उस वजह से उस दिन को ख़ास तौर पर हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं और इंडिया गेट पर उस चीज़ को ऑनर करने के लिए एक होलोग्राम प्रतिमा बनाई गई थी और उसी दिन ये घोषणा हुई थी कि एक वास्तविक प्रतिमा से इसे रिप्लेस किया जाएगा। ग्रेनाइट की ये प्रतिमा से उस होलोग्राम प्रतिमा को रिप्लेस किया गया। इसके लिए जो ग्रेनाइट का पत्थर है वो तेलंगाना से बुलाया गया था, जिसके लिए एक विशेष ट्रेन जो है वो चलाई गई थी। ठीक, इसके अलावा आप ध्यान में रखें कि इस साल जब ये होलोग्राम प्रतिमा लगाई गई इंडिया गेट पर, तो सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती थी, जिस उपलक्ष्य में वो चीज़ हुई थी, और उसे अब रियल जो मूर्ति है उससे रिप्लेस कर दिया गया। ठीक है, इसके अलावा आप एक और बात याद रखेंगे कि ये जो मूर्ति बनाई गई है ग्रेनाइट की, इसे बनाने वाले जो मूर्तिकार हैं उनका नाम है अरुण योगीराज। ठीक है, अरुण योगीराज जो हैं वो मूर्तिकार हैं, इन्होंने और इनके पूरे दल ने इस मेन मूर्ति को बनाया है। ठीक है, तो सुभाष चंद्र बोस का नाम हाईलाइट होता है जनवरी की उस न्यूज़ की वजह से भी और अभी इस न्यूज़ की वजह से भी। तो इतिहास में इनसे जुड़े जो भी जानकारियां हैं, चाहे 1939 का त्रिपुरी अधिवेशन हो, इनकी फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की संस्था हो, 1942-43 में आज़ाद हिंद फौज से इनका जुड़ना हो, आज़ाद हिंद फौज की सभी गतिविधियाँ हों, वो सारी चीज़ों को आप एक बार रिवाइज कर लेंगे। आज़ाद हिंद फौज का जो मेन थीम सॉन्ग था कदम कदम बढ़ाए जा, जब इस मूर्ति का अनावरण किया गया तो उसी सॉन्ग को गाया गया, बजाया गया। ठीक है, तो इतनी बातें आप इस न्यूज़ से रिलेटेड याद रखें। बढ़ते अगली न्यूज़ पर। ओके, तो ये न्यूज़ भी काफ़ी चर्चा में है पिछले कुछ दिनों से, और वो है ब्रिटेन में सात दशकों बाद एक नए राज्य प्रमुख अस्तित्व में आए, या मैं कहूँ राज प्रमुख नियुक्त हुए, वो हैं किंग चार्ल्स द थर्ड। और इनके नियुक्ति के साथ ही एक नया युग ब्रिटेन में स्टार्ट होता है, एक महाराजा युग ब्रिटेन में स्टार्ट होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि 8 सितंबर 2022 को सात दशकों तक के रूल करने वाली longing reigning queen queen Elizabeth second का निधन हो गया 96 इयर्स की एज में। ठीक, और उसके बाद उनके जो बड़े बेटे हैं चार्ल्स, वो उनकी राजगद्दी संभालेंगे और इस तरह से महारानी युग का अंत होता है और महाराजा युग की शुरुआत ब्रिटेन में होती है। ठीक है, तो उससे जुड़ी कुछ बातें हैं, वही चीज़ें जो मैंने बताई यहाँ पे मैंने लिख दी हैं। किंग चार्ल्स तृतीय बने ब्रिटेन के नए सम्राट। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद उनके बड़े बेटे चार्ल्स किंग बन गए। ब्रिटेन की सबसे लंबे समय तक राज करने वाली महारानी एलिजाबेथ का 8 सितंबर को छियानवे वर्ष की आयु में स्कॉटलैंड के बालमोरल महल में निधन हुआ था। और इस तरह से ये सात डेकेड्स तक रूल करने वाली सबसे लंबे रेन को या सबसे लंबे टाइम पीरियड को रूल करने वाली महारानी बन गई ब्रिटेन की। लंदन के सेंट जेम्स पैलेस में चार्ल्स तृतीय की हुई ताजपोशी, तो उनकी ताजपोशी कहाँ हुई? सेंट जेम्स पैलेस। कुछ याद आया क्या? राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज याद है, वहाँ पर भी हमने पढ़ा था सेंट जेम्स पैलेस, तो वैसे ही वही नाम है यहाँ पर, वहीं पर इनकी ताजपोशी की गई। वे 1685 के बाद राजगद्दी पर बैठने वाले पहले चार्ल्स हैं। देखिए, आप जानते ही होंगे कि यहाँ पर एलिजाबेथ हो, विक्टोरिया हो, चार्ल्स हो, जॉर्ज हो, विलियम्स हो, ये नाम ये लोग अपने वंशों में रखते आए हैं। इससे पहले दो और किंग्स हुए थे जिनका नाम था चार्ल्स वन और चार्ल्स टू।
ठीक, तो आखिरी जो चार्ल्स टू थे वो 1685 में उनकी मृत्यु हुई थी। उसके बाद से कोई भी चार्ल्स नाम का व्यक्ति वहाँ पे राजा नहीं बना। तो इसलिए मैंने यह बताया कि 1685 के बाद राजगद्दी पर बैठने वाले ये पहले चार्ल्स हैं। ऑन एंड ऑल ये चार्ल्स थ्री यानी कि थर्ड व्यक्ति हैं चार्ल्स नाम के इस वंश से जो राजगद्दी पर बैठे हैं। ठीक है, किंग चार्ल्स थ्री ने विलियम और केट को वेल्स के राजकुमार और राजकुमारी के रूप में नामित किया। देखिए, क्वीन एलिजाबेथ के निधन के बाद बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर चेंज हुई हैं। किंग चार्ल्स जो हैं, पहले जब वो एक सिर्फ प्रिंस थे तो राजनीतिक मामलों में थोड़ा बहुत हस्तक्षेप हो भी सकता था और अब वहाँ पर नहीं हो सकता। उसके अलावा जितने भी और पदवियाँ होती हैं जो इनके राज परिवार के लोगों को दी गई हैं, उनमें भी चेंज करना लाजमी था। तो इन्होंने जो इनके बेटे हैं किंग विलियम और इनकी जो बहू हैं केट, उनको वेल्स के राजकुमार यानी king prince and princess of Wales का नॉमिनेशन दिया है, यानी उस रूप में इनको इन्होंने नॉमिनेट किया है। ठीक है, तो इस तरह से बहुत सारे राजनीतिक पदवियाँ और पद वहाँ पर चेंज हुए। आपको इतना ध्यान में रखना है कि ब्रिटेन और इंडिया दोनों ही जगह डुअल हेड्स का सिस्टम है, दोहरे प्रमुख होते हैं। एक होता है राज्य प्रमुख, एक होता है सरकार प्रमुख। जैसे हमारे यहाँ राज्य प्रमुख है राष्ट्रपति और सरकार प्रमुख है प्रधानमंत्री, वैसे ही ब्रिटेन में राज्य प्रमुख होता है वहाँ का मोनार्क, किंग या क्वीन, और वहाँ की सरकार प्रमुख होते हैं वहाँ के प्रधानमंत्री। ठीक है, क्योंकि ब्रिटेन में राजतंत्र है और हमारे यहाँ गणतंत्र। तो जिस तरह का रोल हमारे यहाँ के राष्ट्रपति का होता है कि वो हेड ऑफ द स्टेट तो होता है पर नॉमिनल होता है, नाम मात्र का मुखिया होता है, वास्तविक राजनीति से उसका कोई बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं होता। बिल्कुल ऐसा ही रोल ब्रिटेन में वहाँ के किंग या क्वीन या क्राउन का होता है। वो लोग नाम मात्र के मुखिया होते हैं, हेड ऑफ द स्टेट होते हैं, और उनका रा-, वास्तविक राजनीति से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होता, यानी कि रियल डिसीजंस जो है वहाँ के प्रधानमंत्री या रूलिंग पार्टी जो होती है वो लेते हैं, ना कि किंग या क्वीन। ठीक है, तो आप हमेशा ये पढ़ते आए हैं कि इंडिया का जो प्रेसिडेंट का पद है, उसकी जो शक्तियाँ, उसका जो रोल है, उसकी जो पोजीशन, उसकी जो स्थिति है, वो पूरी तरह से ब्रिटेन के मोनार्क के जैसी है। फ़र्क यह है कि वहाँ पे ये चीज़ वंशानुगत है और हमारे यहाँ गणतंत्र के तहत राष्ट्रपति चुना जाता है। ठीक है, गणतंत्र इसलिए क्योंकि राष्ट्रपति चुना जाता है, वहाँ पे राजतंत्र इसलिए है क्योंकि वहाँ पे नियुक्त होते हैं और एक ही वंश से होते हैं। ठीक है, तो ये कुछ बातें जो ब्रश अप होती हैं इन न्यूज़ की वजह से स्टैटिक की, उसे भी आप ध्यान में रखें। बाकी ये न्यूज़ तो आप पढ़ ही रहे होंगे, मैंने सिर्फ बताया because it was important. Learn something more about Queen Elizabeth second also, उनके बारे में भी कुछ जीवनियाँ आ रही हैं हर जगह पे, आप चाहें तो उसे भी पढ़ सकते हैं। फिलहाल क्योंकि एक नए राज प्रमुख की नियुक्ति हुई और मैं current affairs में ये लेती हूँ, इसलिए मैंने ये न्यूज़ को कवर किया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे।
ठीक, आपने देखा कि पिछले कुछ दिनों से राज्यसभा में कुछ नए नॉमिनेशंस चल रहे हैं और पीटी उषा के साथ तीन चार लोगों का नॉमिनेशन मैंने कुछ व, आ, कुछ हफ्ते पहले भी कवर किया था, क्योंकि राज्यसभा में जो बारह नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं उनमें से कुछ लोगों का रिटायरमेंट इस वर्ष यानी दो हज़ार बाईस में हो रहा है। बस उसी कड़ी में एक नए सदस्य को राज्यसभा के नॉमिनेटेड मेंबर्स की कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया है। राष्ट्रपति महामहिम श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने इन्हें नॉमिनेट किया है केंद्र सरकार की सिफारिश पर और उनका नाम है गुलाम अली। ठीक, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के गुर्जर मुस्लिम समुदाय के गुलाम अली को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया। गुलाम अली जम्मू के बठिंडी के रहने वाले हैं। भाजपा के एसटी सेल में काफ़ी इन्होंने काम किया है। दरअसल ये उस क्षेत्र के शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, गुर्जर समुदाय को बिलोंग करते हैं और प्रोबेबली इस क्षेत्र से इस समुदाय के नॉमिनेट होने वाले ये पहले व्यक्ति हैं। ठीक है, ध्यान रखिए कि राज्यसभा में राष्ट्रपति बारह लोगों को अलग-अलग कैटेगरी से नॉमिनेट करता है, art, science, literature, social service. ठीक है, और ऐसे ही कोई उल्लेखनीय योगदान की वजह से कई लोगों को नॉमिनेट किया जा सकता है। और ये जो पावर है उसका राष्ट्रपति का, वो आर्टिकल अस्सी के खंड एक और उपखंड ए में दिया गया है कि अगर कोई वर्तमान नॉमिनेटेड मेंबर का कार्यकाल समाप्त हो रहा है और वो पद रिक्त हो रहा है तो कोई नए व्यक्ति को वो इन फील्ड से चुनकर नॉमिनेट कर सकता है। बस उसी शक्ति का उपयोग करके राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इनका नॉमिनेशन फाइनल किया है। ठीक है, तो ये बिल्कुल स्टैटिक डायनेमिक न्यूज़ है, बट इससे रिलेटेड जो स्टैटिक का पार्ट है फिर से वो हाईलाइट होता है राज्यसभा में नॉमिनेशंस। और ये एक कड़ी में मैं आपको बता रही हूँ, इसके पहले मैंने चार नॉमिनेशंस और बताए थे, तो अभी लेटेस्ट जितने भी नॉमिनेटेड मेंबर्स आ रहे हैं आपके एग्जाम से पहले एक बार पूरी लिस्ट को गो थ्रू कर ले और राज्यसभा से रिलेटेड इस प्रावधान से रिलेटेड आर्टिकल वगैरह को भी ब्रश अप कर ले। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। ठीक, अस्ताना कजाकिस्तान का की नई राजधानी बनी। कजाकिस्तान मध्य एशिया का एक देश है। कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान और मंगोलिया। हम जानते हैं ना कि ये जो सात देश हैं ये मध्य एशिया या सेंट्रल एशिया कहलाते हैं, जिसमें से जो कजाकिस्तान है जिसका नक्शा आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ वर्ष पहले वहाँ की कैपिटल जो है उसका नाम बदला गया था। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, राष्ट्रपति नूर सुल्तान नज़रबायेव के सम्मान में सन दो हज़ार उन्नीस में कजाकिस्तान का जो कैपिटल है उसे का नाम बदलकर नूर सुल्तान कर दिया गया था। ये न्यूज़ भी आपने साल दो साल पहले, अगर आप करंट से रिलेटेड होंगे, अगर आप अपडेट्स रखते होंगे तो आपको पता होगी। देखिए, कजाकिस्तान की कन्वेंशनली पहले से राजधानी का नाम अस्ताना ही है, कई लोग जिन्होंने ये वाली न्यूज़ मिस की थी उन्हें ऐसा लगेगा कि नई राजधानी अस्ताना कैसे बनी, अस्ताना तो पहले से राजधानी है, ऐसा नहीं है। 2019 में अस्ताना से बदल करके वहाँ के राज-, वहाँ की राजधानी बना दी गई थी नूर सुल्तान। वहाँ के जो राष्ट्रपति थे नूर सुल्तान नज़रबायेव, उनको ऑनर करने के लिए राजधानी का नाम बदला गया था 2019 में। तो अब ये वापस बदला गया है और जो पुराना नाम है अस्ताना वही रख दिया गया है। तो इस चीज़ को मार्क करें, पहले अस्ताना थी, फिर नूर सुल्तान हुई 2019 में और अब 2022 में फिर से अस्ताना हो गई। राष्ट्रपति कसीम जोमार्ट टोकायेव ने राष्ट्रपति पद को सम, आ, को सीमित करने और देश की राजनीति सॉरी राजधानी के पुराने नाम को अस्ताना में वापस लाने के लिए कानून पर हस्ताक्षर किए। यानी वहाँ पर प्रेसिडेंट के एक्सेंट हो चुका है इस बात से रिलेटेड। दो क्लॉजेस थे उसमें, यानी कि दो बातों से रिलेटेड ये वाला बिल था। पहली बात, राष्ट्रपति पद को सीमित करना, मतलब वहाँ पे राष्ट्रपति के शक्तियों को कुछ लिमिट किया गया, और साथ ही साथ पुराना जो राजधानी का नाम है उसे फिर से राजधानी के रूप में घोषित कर देना। ये दोनों बातें थी। उस बिल पर इन्होंने हस्ताक्षर किया, किन्होंने? राष्ट्रपति कसीम जोमार्ट टोकायेव ने। ठीक, ये बिल राष्ट्रपति के जनादेश को 5 से 7 साल के लिए कार्यकाल तक बढ़ाता है। मतलब जो पहला वाला पॉइंट है वो ये है कि इनका जो जनादेश है वो 5 साल की जगह 7 साल तक के लिए बढ़ा देता है इस बिल के जरिए। ठीक, और उसके अलावा सबसे important noteworthy changes, the name of the capital, that is it which you need to know. ठीक है, देखो न्यूज़ की वजह से जो भी चीज़ें हाईलाइट होती हैं वो कभी ज्योग्राफी में, कभी पॉलिटी में, कभी Economy में, कभी हिस्ट्री में वो पार्ट हाईलाइट होता है, तो उससे रिलेटेड जो स्टैटिक पार्ट है वो आपसे पूछता है। Current affairs का ये दोहरा मकसद होता है, आपको डायनेमिक बातों का भी आ, आपको डायनेमिक बातों से भी अवेयर करवाना, और क्योंकि उन चीज़ों की वजह से कोई चीज़ हाईलाइट हुई है तो उसके बारे में भी आप जानकारी हासिल कर लें। जैसे कजाकिस्तान हाईलाइट हुआ है तो आपने राजधानी तो देख ही ली, इसके अलावा इसके बारे में, इस देश के बारे में दूसरी दिगर जानकारियाँ भी आप नोट डाउन करते जाएँ। ठीक है, तो इतनी बातें आपको इसमें याद रखना है। पूरा पूरा डायनेमिक पोर्शन है, बहुत ज़्यादा इसके पीछे कोई थ्योरी एंड सब्सटेंस नहीं है। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं हम आगे। ये बहुत ज़्यादा टॉक्ड अबाउट न्यूज़ रही पिछले कुछ दिनों की। प्रधानमंत्री मोदी ने, आप जानते हैं कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की उज़्बेकिस्तान के समरकंद की मीटिंग में शिरकत की। बस हम उसी न्यूज़ को इसमें कवर करने वाले हैं। समरकंद में एससीओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की 22वीं बैठक आयोजित की गई। ये 2 साल के बाद एससीओ का पहला व्यक्तिगत शिखर सम्मेलन था। ठीक है, कोरोना काल में व्यक्तिगत शिखर सम्मेलन नहीं हुआ था, तो after 2 years it was the first summit in 2 years. ठीक है, इस बैठक का उद्देश्य क्षेत्रीय सुरक्षा चुनौतियों पर विचार विमर्श करना, बीज व्यापार और ऊर्जा आपूर्ति को बढ़ावा देना है। ठीक है, मतलब यह है कि जो भी आपकी रीजनल चैलेंजेस हैं, जो जो देश इस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं उन देशों के साथ जो भी रीजनल चैलेंजेस हैं, उन देशों में जो भी रीजनल चैलेंजेस हैं उनके ऊपर विचार विमर्श किया गया, उसके लिए समिट रखी गई। साथ ही साथ ट्रेड, और एनर्जी का जो सप्लाई है उसे कैसे दुरुस्त किया जाए ऐसे समय में जब रूस यूक्रेन वॉर चल रहा है, ठीक, और दूसरी वैश्विक दिक्कतें आ रही हैं, इस पर मेनली चर्चा इस पर्टिकुलर बैठक में हुई। ठीक है, तो रीजनल चैलेंजेस जिसमें ख़ास तौर पर ट्रेड है और एनर्जी सप्लाई है। ठीक, तो ये तो हमने पढ़ा ही देखा ही पिछले कुछ दिनों में। आपके लिए जो ख़ास बात नोट करने लायक है वो ये है कि ये कहाँ आयोजित हुई। दूसरी चीज़, ये जो बैठक है वो कौन से नंबर की बैठक है, तो याद रखिए समरकंद, उज़्बेकिस्तान की जो राजधानी है समरकंद, वहाँ पे आयोजित हुई और ये बाईसवीं नंबर की बैठक है। डायनामिक टॉपिक में आपको ये चीज़ जानना ज़रूरी है। अब आ जाते हैं हम इसके स्टैटिक टॉपिक में, यानी कि S C O, Shanghai cooperation organisation के ऑल अबाउट्स। ठीक है, कि ये संगठन क्या है, कब बना है, इसके सदस्य कौन-कौन हैं, इसका हेडक्वार्टर क्या है। ठीक, तो देखिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का गठन 15 जून सन 2001 में हुआ था। 15 जून 2001 में हुआ था। इसके जो संस्थापक सदस्य हैं उनमें अगर आप देखेंगे तो जो मेन मेंबर्स आते हैं वो है चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान, यानी 1, 2, 3, 4, 5, 6। ठीक है, ये 6 संस्थापक सदस्य हैं। 2017 में भारत और पाकिस्तान इसके पूर्णकालीन सदस्य बने। तो इस तरह से एससीओ के 8 पूर्ण सदस्य हैं। There are 8 members of SCO, जिसमें से जो 6 हैं वो फाउंडिंग मेंबर्स हैं और इंडिया पाकिस्तान बाद में ऐड हुए। इस तरह से अभी 8 पूर्णकालिक सदस्य हैं। हालांकि अभी आप देख रहे होंगे कि 9 सदस्य हो गए हैं क्योंकि इसमें ईरान भी शामिल है। पर ऐसा है कि ईरान का एक्सेशन स्टार्ट है, बट ये जो पूर्णकालिक मेंबर औपचारिक रूप से बनेगा ये अप्रैल 2023 से बनेगा। तो अभी फिलहाल ये पूर्णकालिक मेंबर नहीं है ईरान, ध्यान रखिएगा इसे। ठीक है, आपको कई सोर्सेज में मिलेगा कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के 9 पूर्णकालिक सदस्य हैं, पर एक्चुअली में 8 हैं, 6 संस्थापक सदस्य भारत और पाकिस्तान 2017 में फाइनली बने और ईरान का अभी एक्सेशन चल रहा है, सन 2021 से ये चीज़ हुई है। लेकिन फाइनली जो फाइनल फॉर्मेलिटी कंप्लीट होगी उसके बाद वास्तविक रूप से जब ईरान सदस्य बनेगा वो है अप्रैल 2023, उसके बाद ही बनेगा, उससे पहले नहीं। तो फिलहाल 8 है, पर जल्द ही ये 9 हो जाएंगे, इसमें ईरान भी ऐड हो जाएगा। तो keep updating this particular fact. ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है इसकी फाउंडिंग मेंबर्स कौन, उसके अलावा इसका फाउंड, इसका संस्था, इसकी स्थापना जो है वो कब हुई, नया मेंबर कौन सा शामिल होने वाला है, भारत पाकिस्तान कब शामिल हुए, और इसका हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर जो है इसका वो है बीजिंग, चाइना।
बीजिंग, चाइना। ठीक है, ये है इसका मुख्यालय। प्रधानमंत्री मोदी, व्लादिमिर पुतिन, ठीक है, के साथ ही शी जिनपिंग, जितने दुनिया के बड़े नेता हैं इस इन पर्टिकुलर देशों में, इन सब ने इसमें शिरकत की है। ठीक है, ध्यान रखिए एक बात और कि ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है ये दुनिया का सबसे बड़ा रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। आपने कई सारी क्षेत्रीय परिषदों का नाम पढ़ा होगा जो ज्योग्राफिकली बनाई गई हैं पॉलिटिकल पर्पस से। ऐसे सभी क्षेत्रीय परिषदों में सबसे बड़ी क्षेत्रीय परिषद यदि कोई है तो वो यही है। इसमें जो भी देश शामिल है अगर हम उनको गौर करें तो कुछ देश एशिया के हैं, कुछ देश यूरोप के हैं। तो हम दोनों को यूरोप और एशिया को मिलाकर कह देते हैं यूरेशिया। तो जो पूरा यूरेशिया है, यानी पूरा यूरोप का कॉन्टिनेंट और पूरा एशिया का कॉन्टिनेंट, उसके करीब करीब 60% हिस्से को ये कवर करता है। और विश्व की जितनी जनसंख्या है, ध्यान दें, विश्व की जितनी पॉपुलेशन है उसका 40% पॉपुलेशन ये देश कवर करते हैं जो इसके मेंबर नेशन है। भाई चीन भी इसमें, रूस भी इसमें, ठीक है, इंडिया भी इसमें, पाकिस्तान भी इसमें, तो आप समझ पा रहे होंगे it covers a huge like number of people in these countries. तो इन कंट्रीज़ में करीब करीब आप देखेंगे विश्व की 40% आबादी रहती है। तो it is a very very big group अगर आप पॉपुलेशन वाइज देखते हैं, एरिया वाइज देखते हैं। ठीक है, तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ये इंपॉर्टेंट स्टैटिक फैक्ट्स ध्यान रखें। ठीक, उसके अलावा इसकी जो बैठक आयोजित हुई उसकी तारीख भी याद रखें। तारीख मैं यहाँ पर लिख नहीं पाई हूँ, 16th of September 2022। ठीक है, ये जो समिट आयोजित हुई ये 16 सितंबर 2022 को आयोजित हुई, ये ध्यान में रखें। और एक बात ध्यान में रखें, आप देख पा रहे होंगे ये वाला पॉइंट, उज़्बेकिस्तान ने समरकंद में भारत को 8 सदस्यीय शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ की घूर्णन अध्यक्षता भी सौंपी। ठीक है, तो अगली जो घूर्णन अध्यक्षता मिली है वो मिली है इंडिया को। इससे पहले किसके पास थी? उज़्बेकिस्तान के पास। ठीक है, तो ये कुछ बातें डायनेमिक और स्टैटिक में आपको इस समिट से रिलेटेड याद रखना है। होप आपको समझ में आया। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। ठीक, तो आपकी जो लास्ट न्यूज़ है वो है international day of democracy, international democracy day, ठीक, जो कि 15 सितंबर को मनाया जाता है सन 2008 से। तो 15 सितंबर 2022 को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया। क्योंकि हम पॉलिटी के सेक्शन को कवर कर रहे हैं तो इसलिए इसका महत्व और ये कब से मनाया जा रहा है उसको मैंने इस न्यूज़ में बताया। ठीक, तो अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 15 सितंबर को मनाया गया। आ, ये जो दिवस है इसका मुख्य उद्देश्य है विश्व में लोकतंत्र को बढ़ावा देना। अलग-अलग संगठन द्वारा इसको अलग-अलग तरीकों से मनाया जाता है। एक तरह का गवर्नमेंट का फेस्टिवल होता है अलग-अलग, खासतौर पे जो इंटर पार्लियामेंट्री ग्रुप्स होते हैं, अलग अलग देशों की संसदों का जो ग्रुप होता है, ठीक, वहाँ पे उसके द्वारा बहुत सारे प्रोग्राम्स आयोजित किए जाते हैं 15 सितंबर के दिन। ठीक, लोकतंत्र से रिलेटेड जो भी अवेयरनेस प्रोग्राम्स हैं, ऐसे कई सारे अवेयरनेस प्रोग्राम्स लॉन्च किए जाते हैं, लोगों को उनके अधिकारों के, लोगों को उनकी अथॉरिटी का अवेयरनेस उनको दिया जाता है इन प्रोग्राम्स के माध्यम से। लोकतंत्र के तहत लोग की क्या शक्ति है, लोगों की क्या शक्ति है, ठीक है, इसका महत्व क्या है, ये सारी चीज़ों को मेनली बताया जाता है। ठीक है, तो लोकतंत्र के बारे में अवेयरनेस पैदा करना, बढ़ावा देना, लोगों को उनकी शक्तियों का एहसास कराना, ये इसका मेन उद्देश्य है, ये ध्यान में रखें। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनुष्यों के मूल अधिकारों को सुरक्षा और प्रभावी समर्थन को याद कराने का एक महत्वपूर्ण दिन है। ये तो बात हो गई थ्योरेटिकल पे, क्यों मनाया जाता है, समझ में आ रहा है। लोकतंत्र दिवस है ना, लोकतंत्र के महत्व को सेलिब्रेट किया जा रहा है, दैट इज इट. हिस्ट्री की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस सबसे पहले सन 2008 में मनाया गया था। इस खास दिन के लिए सन 2007 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक प्रस्ताव पारित किया गया था। तो हम हर साल 15 सितंबर को ये डे मनाएंगे। इसका फैसला यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2007 में लिया था और इसके तहत 2008 15 सितंबर को पहला डेमोक्रेसी डे मनाया गया और इस साल भी ये पूरे विश्व में मनाया गया जहां जहां पर लोकतंत्र मौजूद है। ठीक है, तो ये कुछ बातें डायनेमिक और स्टैटिक एंड हिस्ट्री से related about the day of democracy. ठीक, so I think that is it. इतनी ही न्यूज़ थी जो मुझे कवर करनी थी आज आ, पिछले 15 दिनों की पॉलिटी के सेक्शन में। देखो, I strictly stick to the polity section और आपके लिए जो ज़रूरी न्यूज़ है वही मैं लाती हूँ। राजनीति से रिलेटेड और बहुत सारी न्यूज़ होती है। और एक बात देखिए, कई सारी ऐसी भी न्यूज़ होती है पॉलिटिक्स से रिलेटेड जो रीजनल होती है। तो रीजनल यानी कि कोई राज्य के अंदर कुछ हुआ हो, किसी राज्य ने अगर कोई अपने बिल्कुल लोकल लेवल पर कोई पॉलिटिकल परिवर्तन किया हो तो वो आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। आपके लिए कोई ऐसी चीज़ इम्पोर्टेंट है जो या तो छत्तीसगढ़ के अंदर हुई हो या कोई ऐसे राज्य में हुआ जिसका इम्पोर्टेंस नेशनल लेवल पर हो। तो मैंने ऐसी न्यूज़ नहीं कवर की है जो एकदम रीजनल इम्पोर्टेंस की है। ठीक है, तो ये आपके लिए ज़रूरी न्यूज़ थी। आई होप आपको चीज़ें समझ में आई हो। कहीं कुछ आपको डाउट हो, कोई कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले current affairs के सेशन में। Thank you so much.